नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with aim में। तो देखिए, आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो लेके आ चुका हूं। आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं उत्तराखंड के अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा जारी किए गए नए विज्ञापन के बारे में। देखिए, जो नया विज्ञापन है, इंटरमीडिएट जो स्तर का आपका पद होते हैं, जो परीक्षाएं होती हैं, उन पर आधारित ये पद निकाले गए हैं। आप लोग देख सकते हैं पाँच दिसंबर यानी कि आज इसका पद प्रकाशन की तिथि है। ऑनलाइन आवेदन करने की जो तिथि है वो ग्यारह दिसंबर है। अंतिम जो तिथि है इकतीस दिसंबर रखी गई है, यानी कि इकतीस दिसंबर तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। परीक्षा की तिथि इसकी इकतीस जनवरी 2024 रखी गई है। इसमें देख लीजिए, जो सबसे पहला जो पोस्ट निकली हुई है वो परिवहन आरक्षी यानी कि परिवहन विभाग में परिवहन आरक्षी की 118 वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें आप लोग देख सकते हैं पदों का विवरण। लेकिन इसमें एक गलती यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि आयोग के द्वारा क्या हुई है। देखिए, वेतनमान आपका ये लेवल तीन है, इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनसत्तर हज़ार सौ तक। आयु सीमा अठारह से लेकर तीस साल तक दी गई है। अधिमानी जो ये शैक्षिक अर्हताएँ हैं, अनिवार्य जो शैक्षिक अर्हता है, किसी भी मान्यता प्राप्त जो आपका इंटरमीडिएट की परीक्षा आपके पास उत्तीर्ण करी होनी चाहिए। अधिमानी जो अर्हताएँ हैं, प्रादेशिक सेना में दो वर्ष का न्यूनतम अवधि का आपके पास ये अधिमानी अर्हताएँ ये आपके पास हो भी सकती हैं या नहीं भी। लेकिन देखिए, जो सबसे बड़ी गलती यहाँ पे है ऊंचाई में। देखिए, जो भी अभ्यर्थी हैं सामान्य, अनुसूचित जाति, पिछड़ी जाति, उनके लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट दी गई है। अनुसूचित जनजाति अभ्यर्थियों के लिए 160 सेंटीमीटर, महिला अभ्यर्थियों के लिए 155 सेंटीमीटर हाइट दी है। लेकिन देखिए, अभी फ़िलहाल इसकी नियमावली में कोई भी चेंज नहीं हुआ था और पिछले बार जो वैकेंसी आई थी, हर किसी वैकेंसी में, हर किसी वैकेंसी में पर्वतीय जो क्षेत्र के अभ्यर्थी होते हैं उनके लिए हाइट का मान अलग होता है, लेकिन इसमें वो हाइट का मान नहीं दिया है। और वो जो पर्वतीय क्षेत्र के अभ्यर्थी हैं, चाहे वो सामान्य, अनुसूचित जाति, पिछड़ी वर्ग, चाहे किसी भी जाति के हों, तो उस पर्वतीय वर्ग में, पर्वतीय पर्वतीय क्षेत्र में गिना जाता है और उनके लिए जो हाइट का मानक होता है एक सौ बासठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ये नहीं दिया गया है। आयोग ने क्यों नहीं दिया है ये तो आयोग ही बताएगा आगे, ठीक है। बाकी इसमें चेस्ट देखिए अठहत्तर सेंटीमीटर आपकी होनी चाहिए और पाँच सेंटीमीटर का फुलाव तिरासी सेंटीमीटर आपकी फुला के हाइट आनी, सॉरी चेस्ट आनी चाहिए। देखिए, प्रवर्तक सिपाही के लिए पुरुष और महिला अभ्यर्थियों के लिए दौड़ है। देखिए, पुरुषों के लिए 1500 मीटर दौड़ना है छः मिनट में और महिलाओं को 400 मीटर दौड़ना है एक मिनट पैंतीस सेकंड में। पुरुष अभ्यर्थियों के लिए चिनअप है आपका छः बार में चिनअप करना है और महिलाओं को एक मिनट में पचपन बार रस्सी कूद करनी होगी। साथ ही साथ देखिए, आबकारी सिपाही के यहाँ पे सौ पद रखे गए हैं। सौ पद का आपका विवरण ये आपके सामने है स्क्रीन पे। इसमें भी सेम ऊपर की तरह ही है, आयु सीमा अठारह से लेकर पैंतीस वर्ष तक है। इसमें देखिए, जो ये भी इंटरमीडिएट है, आपको किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से इंटरमीडिएट की जो परीक्षा है वो उत्तीर्ण करी होनी चाहिए। इसमें देखिए, जो मैं आपको पहले बता रहा था, देखिए पर्वतीय क्षेत्र, देखिए यहाँ पे इनके द्वारा पर्वतीय क्षेत्र दिया गया है, बिना फुला अठहत्तर दशमलव आठ सेंटीमीटर, फुला के तिरासी दशमलव आठ सेंटीमीटर। पर्वतीय क्षेत्र अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए छिहत्तर सेंटीमीटर चेस्ट होनी चाहिए। पाँच सेंटीमीटर का फुलाव इक्यासी दशमलव तीन सेंटीमीटर होनी चाहिए। ऊंचाई देखिए, पर्वतीय क्षेत्र को छोड़कर सामान्य और पिछड़ी अनुसूचित जाति अभ्यर्थियों के लिए एक सौ सड़सठ दशमलव छः सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। पर्वतीय क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए एक सौ बासठ दशमलव छः सेंटीमीटर आपकी ऊंचाई होनी चाहिए। अनुसूचित जनजाति के यानी एसटी के लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर इसमें हाइट होनी चाहिए। ऊंचाई देख सकते हैं आप, जैसे कि यहाँ पे पर्वतीय क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए ऊंचाई दी है यहाँ पे एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर, एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर सेंटीमीटर और अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए भी एक सौ सैंतालीस दशमलव जीरो सेंटीमीटर यहाँ पे दी गई है। अन्य के लिए सामान्य और पर्वतीय क्षेत्र को छोड़कर एक सौ बावन सेंटीमीटर गई है और महिला अभ्यर्थियों के लिए इसमें वेट रखा गया है पैंतालीस किलोग्राम। बाकी देखिए जो आबकारी सिपाही हैं उनमें आपका मानक दिए गए हैं, इन मानक आइटमों पे ये फिजिकल टेस्ट होगा और इसमें आपको नंबर भी दिए गए हैं। तीन किलोमीटर आपको दौड़ना है, बीस सॉरी पाँच तीन मील यानी कि साढ़े चार चार दशमलव आठ किलोमीटर आपको दौड़ना है। इक्कीस मिनट पे आएंगे तो आपको बीस अंक मिल जाएंगे इसमें। बाकी अंक ये दिए हैं और अगर आप जितने मिनट में आते हैं ये दिया है। लंबी कूद अगर आप पंद्रह फीट मारेंगे तो बारह नंबर, सत्रह फीट मारेंगे तो सोलह नंबर, अठारह फीट मारेंगे तो बीस नंबर। क्रिकेट बॉल थ्रो इकसठ मीटर फेंकेंगे तो बारह नंबर, तिरसठ मीटर फेंकेंगे सोलह नंबर, पैंसठ मीटर फेंकेंगे तो बीस नंबर आपको यहाँ पे दिए जाएंगे। बाकी देखिए साठ अंक की ये आपकी फिजिकल टेस्ट रहेगा। सब इंस्पेक्टर आबकारी विभाग में यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं चौदह यहाँ पे वैकेंसी निकली है। लेवल पाँच दिया जा रहा है, इक्कीस से लेकर बयालीस वर्ष तक इसमें आयु सीमा होनी चाहिए। और इसमें देखिए इंटरमीडिएट परीक्षा यानी इंटरमीडिएट ही रखा गया है। साथ ही साथ आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे सामान्य और अन्य वर्ग के लिए एक सौ सड़सठ सेंटीमीटर, पुरुषों के लिए अनुसूचित जाति में एक सौ साठ सेंटीमीटर, पर्वतीय क्षेत्र के लिए एक सौ बासठ सेंटीमीटर यहाँ पे हाइट रखी गई है। महिला अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पे यह हाइट का मानक दिया गया है। और इसे हॉस्टल मैनेजर ग्रेड तीन दो पद रखे गए हैं, इसके लिए भी देख लेते हैं। लेवल तीन है, अठारह से लेकर बयालीस साल तक आयु सीमा रखी गई है। और इसमें शैक्षिक अर्हता की बात करें तो आपका इसमें एक साल का छात्रावास रखरखाव का कार्य अनुभव होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे गृह माता हाउस कीपिंग का है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दो यहाँ पे भी वैकेंसी रखी गई है, इक्कीस से लेकर बयालीस साल तक इसमें भी आयु रखी गई है। ठीक है, कुल मिलाकर आपका सौ अंक का पेपर होने वाला है। अब मैं आपको ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है थोड़ा सा बता देता हूँ। देखिए जो आपको ऑनलाइन आवेदन करना है वो U K triple S C dot G O V dot in पर करना है। साथ ही साथ इसमें देखिए फ़ीस का भी प्रावधान रखा गया है, वो फ़ीस का प्रावधान मैं आपको बता देता हूँ। आप लोग देखेंगे कि अनरिजर्व कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी के लिए तीन सौ रुपये यहाँ पे फ़ीस रखी गई है। एस सी रुपये, दिव्यांगजन के लिए एक सौ पचास रुपये और ऑर्फिन के लिए यानी अनाथ बच्चों के लिए ये फॉर्म फ्री रहेगा। ठीक है, तो ठीक है दोस्तों, एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, बाकी कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होगी तो मैं तुरंत आपको बता दूंगा। और साथ ही साथ आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जिन लोगों ने अभी भी YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, आप सभी लोग study with aim को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं आपसे लोगों से नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।